अब हमें पता है किन किन के बारे में मैं दुबारा दिया भी बता दूँगा मैं बता दूँगा पहले मैं कॉंसेप्ट स्टार्ट कर रहा हूँ मैं हमें पता है इंपलोई दो तरीके के हैं सरकारी भी हो सकता है और प्राइबेट हमें दोनों के बारे में पढ़ना होगा और दोनों का ट्रीटमेंट ऑफ सेलरी अलग अलग होता है तो दोनों के condition को याद रखना होगा और इसके साथ-साथ एक और employee होता है जो आपने सुना होगा कि Indian embassy में काम करते हैं जैसे कि बाहर जॉब करते हैं न वो government वाले होते हैं इंडिया वाले देते हैं लेकिन हम उसको जब बाहर भेजते हैं तो बोलते हैं भाईया तुमारी बहुत सारी salary पे हम tax नहीं लेंगे जब भी आपको कहीं मुश्किल जगह पे भेजा जाता है तो आपको लालच तो दिया जाएगा न और वो लालच यह होता है आप अपने family को अपने परिवार को छोड़ के जा रहे हो तो government कहता है चलो tax एक तो ज़्यादा salary भी देंगे और एक tax भी नहीं लेंगे वो कहीं भी बेज सकते हैं ऐसा नहीं कि आपको specific USA भेजेंगे जहां मन कर रहा है वो जहां भी बेज सकते हैं तो employee तीन तरीके के हो गए number one हो गया simple private number two simple government जो इंडिया के अंदर है और तीसरा हो जाता है हमारा जो हमारे बाहर जाता है और उसी के साथ साथ एक ऐसा भी person होता है जो कि UNO में भी होता है याद होगा United Nations जो भी हमारा आपने देखा होगा मेरे को ज़्यादा इसका आइडिया नहीं है गवर्मेंट को देखा होगा कि वहाँ पर जाते हैं स्पीच देते हैं तो वहाँ पर भी एक हमारा स्पोक पर्सन एनी टाइम होता है कि उसको सेलरी नहीं मिलता होगा मिलता होगा तो उनके बहुत रेयर है पहले private और सरकारी की बात करेंगे अब बात करते हैं पहला deduction standard deduction की बात नहीं करेंगे पचास अजार रुपे फिक्स है second deduction entertainment allowances entertainment allowances sir entertainment allowance का मतलब क्या है entertainment allowance की मैं बात करूँ ना तो हम मान लेते हैं कि किसी hospitality के लिए मतलब सर hospitality का मेरा एक कार का showroom है मान लेते हैं कार का showroom है और वहाँ पर जो customer आ रहा है तो बट अव्वेस है कि वो customer साधारन customer पैसे वाले customer है और जहां पर ज़्यादा महंगी चीजों को लेने जाओगे ना वहाँ पर आपके लिए खातिरदारी जादा की जाएगी आप BMW कार लेने जा रहे हो Mercedes कार लेने जा रहे है तो वहाँ पर आपको खाना पीना सब दिया जाएगा और BMW का ओनर क्या भारत में रहता है नहीं रहता लेकिन BMW का कार भारत के अंदर बिकरा है या नहीं बिकरा यानि उसके manager है कोई ना कोई तो है यहाँ पर तो manager की responsibility है कि जो customer आता है उसको इस तरीके से treat किया जाए ऐसा feel करवाया जाए कि वो हमारे कार को ले ही ले तो उसका तरीका क्या है customer आएगा welcome करेंगे उसके बाद फिर साथ के साथ उनको चाय, पानी, खाना, पीना सारी चीज़े अब मैंने कई बार देखा है कि जब आप कार को final कर देते हैं खरीते हैं तो इतनी बड़ी चावी देते हैं कागज की होती है वो अलग बाद वो क्या है एक customer को लगता है कि हमने कुछ लिया है उसमें भी पैसा खर्चा होता है वाई तो पैसा जो खर्चा हो रहा है उस खर्चे को क्या manager अपने salary में से देगा वो company में से देगा ना तो honor से particular fund आता है manager के पास आपको hospitality के लिए पैसे दिया जा रहा है text के अंदर उसको बोलते हैं entertainment allowances लेकिन सही माईने में देखा जाए कि अगर entertainment allowance की हम बात करें तो entertainment allowances actual में खर्च किया जाता है customer के उपर लेकिन tax tax का जितना भी देखा जाओगे न tax की चोरी की अगर मैं बात करो तो इन जगाँ से ज़्यादा होने लगता है मालिक ने पैसे भेजा एक करोड रुपए manager बोल रहा है sir एक करोड रुपए तो मैंने खर्च कर दिये employee के मतलब जो भी हमारे customer आया उसको service देने में एक करोड का खर्चा दिखा दिया एक करोड का खर्चा दिखाएंगे वो P handle में अगर उसकी दो करोड रुपए की income है और एक करोड का खर्चा बढ़ा दे तो इसकी income आ जाएगी एक करोड एक करोड पे 30% से सिर्फ 30 लाग का tax देना पड़ेगा हो गया यहाँ पे manager को बोला तू बस यही बोली हो हाँ खर्च हुआ है तो यहाँ पे tax का चोरी किया जा सकता है यानि tax planning के इस आप से देखा और जाया जाय तो tax यहाँ पर government को से बचाया जा सकता है तो government ने कुछ rule बनाया के भ 57 यहाँ जहां घाभर्मेंट को लगतता रिया है कि लोग यहाँ पे tax planning कर सकते है tax planning का मतलब पता है चोरी कि यहुता है कि मैंने पैसा ले लिया अब मैं सरकार को टेक्स नहीं भरूँँआ यह से कमाया भरना है बोल रहे है नहीं भरूँआ यह है टेक्स चोरी आपने टेक्स भरा है लेकिन लॉग के अंदर कुछ ना कुछ जहां पर लूफोल्स है लॉग के अंदर जहां कमी है उसका इस्तमाल करते वे आपने कम टेक्स दिया है तो that is a not के आपने टेक्स चोरी किया ये टेक्स की planning है जब ये law बना होगा मान लेते हैं ऐसा खर्चे का कोई provision नहीं होगा लोगों ने खूब खर्चे का benefit उठाया जब खर्चे का benefit उठाया तो government ये नहीं कह सकती कि आपने टेक्स की चोरी की है government को ये बात पता चल जाता है कि अच्छा यहां पे लोग बाग बहुत फायदा उठा रहे हमारा एक काम करो इसके उपर restriction लगाओ एक simple सा मैं section की बात करूँगा section 24A house property क्या है deduction, standard deduction 30% वहां पे क्या था कहा जाता था कि अगर आप मकान को किराए पे देओगे तो आपके किराए के income पे tax लिया जाएगा सर जब किराए के income पे tax लिया जाएगा और जो भी खर्चा होता है न उस खर्चे को minus कर देना किराए से फिर tax देना तो लोग बाग ने क्या करा किराया आया एक लाक रुपे अगर पांच लाक साल का रहा है तो बोल्डा जी हमने तो छे लाक का रिपेर ही करा दिया कस्ट्मर को लग्जीरियस करवा रहे हैं हम तो हर मेरे हम पीजू भी करा देते हैं गौवर्मेंट ने बोला बिल दिखाओ, बिल तो कहीं भी बन जाता है, तो क्या हाउस से सरकार को टेक्स मिल पा रहा था, नहीं मिल पा रहा था, सरकार ने बोला भाईया एक सेक्शन लेके आ रहे हैं, 24A, जो भी आपकी इंकम है, 30% माइनस कर लिजिए, आपका खर्चा 2 ला तो सेम एंटेटेन्मेंट अलाउंस में गौवर्मेंट के लिए क्या बोला गया, मेरा कहने का मतलब क्या था, कि लौ जो बनाये जाता है, वो लौ लौ तभी अच्छा होता है, जितने भी लोग जिनका शातिर दिमाग होता है, जो टेक्स प्लैनिंग करते हैं, वहां से तरीके के मैं employee बात करूं, तो दो तरीके के employee हो सकते हैं यहां पर, एक हो सकते हैं हमारा, government, employee को double e लिख दूंगा मैं, ठीक है, एक होगा government employee, सर दूसरा कौन सा employee हो सकता है, private employee, यानि BMW का जो example लिया वो था sir private employee government की बात करें MCD हो जाता है जो भी government से relative ऐसे तो local authority government के definition में आता है चाहे वो state में हो चाहे center में हो अगर कोई भी government है employee है तो उसके लिए entertainment allowance taxable हो जाएगा lower off मैं इसके example भी लूँगा lower off बोला गया भी या इन तीनों में से जो सबसे कम होगा ना वो minus करने दे देंगे number one 20% of basic salary number two maximum limit पांच हजा सर सेलरी का मतलब क्या है salary is equal to only basic salary salary का मतलब only basic salary अगर कोई भी सरकारी employee है और अगर मान लेते हैं उसका salary दस अजार रुपे बन रहा है entertainment allowance जो बन रहा है वो कुछ भी मिल रहा उससे matter नहीं करता आपका salary साल आना दस हजार है तो दस का सर 20% निकाल लीजिए जो कितना होता है और maximum limit क्या है whichever is lower वो minus करने देंगे तो इन दोनों में से lower क्या है 2000 minus कर लो अगर आपका salary एक लाग साल का बन रहा है तो 20% क्या होगा और maximum limit यह साल का limit है महीने का नहीं है आप बस 5000 ही चाय पानी पिला सकते हो साल में इसे ज़्यादा बोला government ने ज़्यादा facility नहीं देना तो अब कितना exempt होगा जब तक मैं question नहीं कर देता है इसका आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा यह चलिए एक example ले लेते है Mr. X है एक employee basic salary 20 अजार पर मन्त entertainment allowance entertainment allowance 25 अजार annual dearness allowance जिसको मैं short form में DA बोल रहा हूँ 5000 अजार रुपे पर मन्त calculate taxable salary और सर ये है government आपको simple taxable salary निकाल के बताना है ठीक है अभी तो मैं पहले एक करके दिखा रहा हूँ सर कैसे निकाला जाएगा simply सर सेक्षन कौन सा है ये सेक्षन तो लिखना ही बूल गए सेक्षन सिक्स्टीन सब सेक्षन टू है ये और मैंने का सेक्षन आपको याद हो चाएए ना हो फरक नहीं पड़ता लेकिन मेरा मानना है सेक्षन याद करोगे लेकिन तो थि initiatives आपको ज़्यादा याद रहता है हम सबसे पहले लिखेंगे सर बेसिक सेलरी सर बेसिक सेलरी 20,000 है तो पूरे साल का काउंट होगा तो 2,00,00,12 से मल्टिप्लाई कर दिया कुछ बच्चों को अगर डाउट हो तो मैं मल्टिप्लाई के करके भी दिखा देता हूँ इसके बाद सर डी ए डीरनेस अलाउंसिस ये भी सेलरी का पार्ट होता है तो सर डीरनेस अलाउंसिस 5,000 रुपे महिने के हिसाब से पूरे साल ही मिलेगा तो 12,000, 12 महिने का 6,000 सर अब इसके बाद entertainment allowance सर entertainment allowance 25,000 है ये आ गया इसका total करेंगे ना जब हम तो 3,25,000 that is इसको call क्या करेंगे सर बहुत simple language में मैं बोलने जा रहा हूँ इसको call करेंगे gross total salary अब इसमें से होगा minus deduction format थोड़ा से याद दिला दू मैं क्योंकि पुरानी चीज़े एक बार दिखा दू तो ज़्यादा clarity रहता है यही बोला था salary ऐसे निकालेंगे सर allowance एड हो गया परकिस जिटस्थान ही तो हटा दिया अब क्या आ गया हमारा अब इसमें से deduction minus करेंगे पहला standard deduction पचास हजार रुपए पिछले दो साल से इंटर्ड्यूस हुआ यह fixed है मैं इसके उपर बाद में discussion करूँँगा सर यह पचास हजार रुपए क्यों दिया गया क्योंकि medical allowance में 15,000 रुपए का deduction का था उसको cancel कर दिया क्योंकि लोग भाग fake bill बनाने लग गये थे traveling allowances के अंदर आपका transportation allowances में 1600 रुपए महिने का पहले मिला करता था लोग भाग उसके अंदर भी जूट बोलने लग गये थे तो government ने बोला हम 50,000 fix दे रहे हैं बाकि अब traveling allowances transportation allowances का कोई deduction नहीं है और नहीं आपका कोई medical allowance का deduction मिलेगा इसके बदले आ गया था तो 50,000 fix है यह maximum limit है तो मेरे question में देखा जाए तो सर यह दोनों deduction मिलेगा बस last वाला नहीं मिलेगा मेरे question में देखा जाए तो दोनों मिलेगा सर बस last वाला नहीं मिलेगा है ना हाँ बिल्कुल बिल्कुल अभी देख लो देख लो यह allowances है ना allowances है अब minus करेंगे deduction वही चीज मैं समझाना चाह रहा हूँ standard deduction standard deduction सीधा 50,000 अब minus करेंगे sir entertainment allowance यानि जितना आपको मिल गया पहले add करिए जितना मिल गया वो add करिए deduction जो मिलेगा वो इस rule के हिसाफ से मिलेगा sir अब rule के हिसाफ से देखें sir कितना मिलेगा 20% of salary rule number one पहले check करो 20% of salary तो sir salary का मतलब मैंने बोला स्रिफ basic वाला part लेना है तो basic 2,40 तो 2,40 का 20% अगर मैं निकालता हूँ sir 48,000 रुपे point number two maximum limit 5,000 maximum limit जो इन दोनों point में से lower होगा वो ही deduction मिलेगा तो 5,000 तो यहाँ पे deduction सरफ मिलने वाला है बाकी part पे इसका हो जाएगा यह आजाएगा हमारा taxable salary यह आजाएगा taxable तो सर कितने होगे माइनस दो लाग मैं तो बस बता रहा हूँ कि implementation कैसे करें क्योंकि छोटी-छोटी question तो ना तो बुक में आपको बहुत डूनने पर भी मिलता है मैं अपने example लिख रहा हूँ कि से चाहिने का मतलब है कि सारे employee के लिए हैं बिलकुल सारे employee के लिए स्पेसीफ़ाइड employee है या नहीं है तो मैं आज की बार इसकी फाइड इंप्लोई वा इंप्लोई होता है जिसकी salary साल की पचास अजार है और आज के time पे every employee is specified employee क्योंकि हर किसी की salary साल की पचास अजार रुपए तो है तो मैं इसके पर बाद में आऊंगा शिवान की मैं बाद में इसके discussion करेंगा मैं पूरा जब करता जाऊंगा जिस जिस point में पूशता जाऊंगा उसमें आप जो मर्जे doubt पूछिए और सारा cover होगा ऐसा नहीं करें सर प्राइवेट अगर प्राइवेट employee है तो जवाब है no deduction यानि सर प्राइवेट इंप्लॉई आपको कुछ माइनेस करने नहीं दिया जाएगा तो सर अगर यही question प्राइवेट इंप्लॉई का होगा तो answer क्या अलग आएगा definitely answer अलग आएगा और सर क्या answer अलग आएगा देखिए answer अलग यह आएगा कि जो deduction यह 5000 का है ना क्योंकि यह प्राइवेट इंप्लॉई है तो यह 5000 वाला deduction की बात ही नहीं होनी है और इस case के अंदर answer जो आजाएगा सिरिफ 5000 तो 270 दोनों सामने दिख गया आपको दोनों दिख गया अगर गवर्मेंट इंप्लॉई होगा तो तो deduction मिलेगा गवर्मेंट इंप्लॉई नहीं है तो deduction नहीं मिलेगा बाकि एंप्लॉई को उठाना पड़ेगा बाकि एंप्लॉई करेगा ही नहीं एंप्लॉई करेगा ही नहीं वह मालिक से लेगा और बोलेगा है भाई मेरे को अब कुछ बच्चों का कहना है के सर एंप्लॉई ने तो hospitality पे 20,000 खर्चा कर दिया लेकिन benefit इतने का मिल रहे हैं दो तरीके से पैसे दिये जाते हैं एक हमने कहा तुम्हारे salary का पार्ट है ये उसमें एक्स्ट्रा पैसे आप बोल रहे हैं आपने बोला सर मैं कहां से दूँँगा अपने salary से तो भाई ठीक है मत entertainment allowance के लिए अलग से office में ही पैसे छोड़े हुए हैं मैनेजर हाथ नहीं लगाता उसको salary का पार्ट नहीं है तब तो जितने मर्जी पैसे खर्च करो तो दो situation दोनों अलग अलग है तो सर जादा से जादा ना ये वाला बहुत rare होता है बहुत पुराने हैं बताओ 5000 कर deduction मिल र आ रहा है 1962 से बना हुआ section है ये तब से ये रिवाइस हुआ तो है लेकिन इन section पर ज्यादा काम नहीं हुआ है तो पुराना है हमें exam की point of view से पढ़ना है practical life में बोलेंगे तो no implementation होता ही नहीं है और किसी को 5000 रुपे माइनस करने से क्या फरक पढ़ता है कर चाहे मत कर हटा इ किसी का salary मिलेगा हाँ जो चीजे इसके बाद जो आएंगी वह practically हमें मिलेगा और उसका deduction भी लेंगा जैसे मेन HR हो जाता है हमारा या फिर RFA हो जाता है बहुत सारी चीज़े हो धीरे धीरे देखेंगे clear है यहां तक no deduction मतलब माइनस नहीं करने दिया जाएगा तो सल मैंने कहा था कि आप क्या करिये जो हमने basic देखा था इसके अंदर से एक तो ये part हमने कर लिया ये तो सब के लिए same ही है सर क्यों ये भी देख लिया अब एक बार ये देख लेते हैं professional text प्रोफेशनल टेक्स का क्या रहेगा सर प्रोफेशनल टेक्स के अंदर maximum पच्चिस सो रुपए का deduction होता है किस किस को मिलेगा नहीं मिलेगा ये भी हम देख लेते हैं professional प्रोफेशनल टेक्स सर ये भी deduction का ही पार्ट है सर section क्या है 16 subsection 3 रॉमन में 3 है ये section याद रखने की जौरत नहीं है बाकि मैंने लिख दिया है पहले तो income tax जो होता है और एक होता है state tax GST का tax आपने सुना है ना GST दो लोगों में बढ़ता है center में भी बढ़ता है और state में भी बढ़ता है लेकिन जो income tax होता है ना ये सिर्फ center के पास जाता है state का कोई अधिकार नहीं है इस पे इंकम tax पे जो भी कानून बनता है वो कौन बनाता है central government यानि मूदी और GST पे दोनों की सहमती से बनाया जाता है तो professional tax एक अकेला इसमें ऐसा है कि state government को power दिया गया है कि आप professional tax लगाए और employee से वसूल सकते है सर professional tax क्यों लिया जाता है कोई भी factory है मैं एक simple सा example ले रहा हूँ कोई भी factory है कि इसके आस पास आपके road है street light है आपको बहुत सारा benefit क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया में जब आप जाओगे न तो आप देखोगे वहां की हालात ना हमें सब बिगड़ते ही रहता है रोड बनाए फिर खराब हो जाता है क्यों क्योंकि वहां पर heavy heavy truck वगएरा चलती है ज्यादा durability नहीं रहेगी street light वगएरा भी बहुत ज्यादा वहां दिक्कते रहती है और वहां पर सबसे ज्यादा देखा जाए तो pollution का सबसे ज्यादा टेंशन रहता है उसको कौन साफ करता है factory वाले तो क्या करते हैं बाहर निकाल देते हैं mcd वाले तो करेंगे और mcd किसके अंदर आता है state के अंदर तो state government ने बोला भाई जो industrial area है वहीं पर employee काम कर रहा है ज्यादा से ज्यादा या कहीं भी है अगर office area वहां भी काम कर रहा है लेकिन वहां पर हम facility बार बार दे रहे हैं और वहां का जो employee है वो जरूरी नहीं कि हम वोट देता हो हो सकता है यूपी से आ रहा हो निता जी सुबास पहलेस में काम करने के लिए गाजी अबाद से भी आ सकता है कोई बड़ी बात नहीं है वो तो वोट वहां देगा लेकिन facility हमसे इंजोई गर रहा है वो डैली गवर्मेंट का डैली गवर्मेंट ने बोला या यहां पे जो पार्क वगएर है जो employee को facility मिल रहा है उसके लिए अब प्रोफेशनल टेक्स अगर हम आपसे बोले के आप आईए मेरे पास नौकरी करिए नौकरी करने के बाद आपको 20,000 रुपे salary दिया जा रहा है और 20,000 के बाद आपको सरकार को professional tax भी देना पड़ेगा त यहां पे दो point निकल कर आई या तो आपका professional टेक्स आपके नाम का employee भढ रहा है multiplier भढ रहा है या आ खुद जमा कर रहा है या कौन भढ रहा है? employer या आप खुद जमा कर रहे हो, चाहे state का हो, चाहे आपका private हो, दोनों के लिए state का, state कहा रहा हूँ चाहे government employee हो तो sir ये दोनों के लिए apply है ये है existence में है लेकिन इतना ज़्यादा amount लेंगे है बताओ employee से लिया जा रहा है salary 10,000 क्या, 20,000 ले लेंगे उससे हम नहीं ले सकते हैं, तो इसका amount क्या होगा हमेशा small होगा, 200 रुपए 300 रुपए, 500 maximum बोला हुआ है, sir 2500 रुपए से ज़्यादा नहीं maximum 2500 रुपए deduction की limit दे रखी है यहाँ पे देखा जाए दो बाते हो सकती है जो यह tax है उस payment की बात करें तो कोई भी 2% tax का payment कर सकता है sir 2% कौन tax की payment कर सकता है may be possible है के employer payment कर रहा हो और may be possible है के employee payment कर रहा हो बाकी आप tax बगएरा बाकी law बगएरा में पढ़ेंगे article ने special provision दिया हुआ इसको paid कोन कर रहा है या तो कर रहा है employer या paid कर रहा है employee या employer paid कर रहा है या फिर employee paid कर रहा है अब मान लो आपका basic salary आप ध्यान देना basic salary की मैं बात कर रहा हूँ आपका 10,000 रुपे महीने का है sir साल में आप 12 से multiply करिए तो आपका हो जाता है एक लाग तो मालिक employee को salary दे रहा है तो उसका खर्चा कितना एक लाग तो sir जब मालिक P&L बना रहा होगा तो अपने P&L में salary के नाम से जो mention करेगा कितना मैंस mention करेगा तो government का पता है क्या policy होता है अगर तुम से tax नहीं ले पा रहे तो तुम से ले लेंगे अगर यहाँ company से tax नहीं ले पा रहा है एक 20 के उपर तो किस से ले लेगा वो यही होता है simple सा rule है देगा तो हर कोई दूसरा professional tax मालिक ने paid किया तो मालिक बोलेगा भाई मैंने paid किया मेरा तो खर्चा ही है तो मैं दिखाऊंगा professional tax गवर्मेंट पूछता है professional tax payment आपने क्या employee तो बोला भाई है employee को salary जो देना था ना वैसे मेरे मन में चल रहा था employee की salary मुझे देना 11000 लेकिन वो professional tax में हाँ ना हाँ ना कर रहा था तो मैंने बोला 10 पकड और 1000 रुपे मैंने जमा कर दिया यानि मेरा तो यहाँ पे सर ये है तो ऐसे situation में जो 1000 रुपे employer पेड कर रहा है वो भी आपके salary का part है और वो आप से 1000 रुपे और 12 महिने का 12000 रुपे पे tax पैसे वसूल लेगा क्योंकि ultimately आपके उपर मेरी company का खर्चा जो है not 120,000 रुपे प्रोफेशनल टेक्स भी अपने जेब से दे रहा है तो ये भी मेरी company का क्या है और जो company का खर्चा है वो तुमारी income बनेगा तो इसका मतलब professional tax अगर employer paid करेगा तो क्या employee के salary का part है या नहीं है है employee के salary का part होगा लेकिन अगर employee ही paid कर रहा है employer नहीं कर रहा है तो क्या वो salary का part है नहीं है एक example लेते हैं example से मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको बहुत easily clear हो जाएगा example देखिए मान लेते है basic salary दस अजार रुपए पर मन बेसिक सेलरी दस अजार रुपए मैं example ले रहा हूँ GST किसके पास जाता है GST की बात ही नहीं कर रहे है बाद में देखेंगे मैं example ले रहा हूँ फिर अभी समझ में आ जाएगा tension मत लीजिए DA DA जो है वो मान लेते हैं 2000 रुपए पर मन और employer ने paid किया professional tax professional tax paid किया 3000 रुपए कहा गया आप से आप निकालिए यहाँ पर taxable salary कहानी वही है format वही रहेगा जो हमने सीखा हुआ है मैं थोड़ा साइड में ले जाता हूँ मुझे जगह ज़्यादा चाहिए यहां कर लेते हैं यानि calculation कहलो computation कहलो salary तो निकाल रहे हैं दीए भी salary का part होता है दीए लिखा 2000 रुपए महिने का है कुछ बच्चों को शायद ना दिख रहा हूँ 2000 रुपए महिने का तो 12 से multiply किया तो सर entertainment allowance employer ने दिया तो प्रोफेशनल टेक्स employer ने दिया है प्रोफेशनल टेक्स employer ने दिया है तीन हाजार सर टोटल सेलरी क्या आ गया 144 और 3 140 इसको नाम देते हम gross total salary है ना इसके बाद आगे देखें deduction मिलेगा सबसे पहले हमारा एक standard deduction है तो less कर देते हैं sir standard deduction less कितने रुपए बोला हुआ है sir fix 50,000 less entertainment का तो कोई सवाल ही नहीं है तो professional tax बोला हुआ maximum minus मिलेगा आपको अब minus करके आपका tax salary है taxable salary taxable salary आप total करके बताईए एक 47 में से 50 minus होगा और 2514 बताईए 90 पूर सर यह आ गया देखें पहले एक बार add हुआ फिर minus हो गया तो अगर मैं इसको एक notes के format में बताऊ ना तो sir professional tax अगर employer paid करेगा तो it should be दो बाते होगी यहां पे एक तो add हो जाएगा वो और एक less हो जाएगा maximum पच्छिस सो from GTS किस से minus होगा gross total यह एक note बन गया आपका बस आप जब revision करेंगे न तो यह chart वगयरा इस तरीके से रखेंगे बनाके एक ही page पे रखिएगा बाकी मैं chart दूँगा आपको एक ही page पे रखिएगा so that याद हो entertainment allowance में यह होता है professional tax में यह होता है इस तरीके से ठीक है sir इसके बाद अगर यह employee paid करता तो क्या होता यानि इस question में professional tax कौन paid करता employee कुछ बच्चे बार बार doubt पूछें अभी देख रहे हैं देख रहे हैं बस 5 minute देजिए मुझे बस इसको खतम करके फिर आप से मैं बात करता हूँ sir अगर employee paid करेगा ना आप सोचिए paid कौन कर रहा employee तो मालिक तो दे नहीं रहा उसको अपने जेब से तो salary का पार्ट भी नहीं है जब salary का पार्ट नहीं है sir तो यहाँ पे आएगा भी नहीं लेकिन sir deduction में जरूर आएगा क्योंकि payment किया है न तो deduction मिलेगा तो इसका मतलब sir इस case के अंदर हमारा पूरा scenario क्या हो जाएगा change हो जाएगा यह आ जाएगा one 44 माइनस जब करेंगे कितने आगए 90 90 उसका salary कम हो गया simple सी बात है तो अगर employee paid करता है तो इसका answer क्या है sir only maximum limit आपने तीन पेड किया तो मैं तीन माइनस नहीं कर सकता maximum limit कितना है हमारा पच्छे सो ही कर पाँगा समझे only deduct from deduction फ्रॉम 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 GTS लिख रहा हूँ हम 10 पढ़ेंगे, 16 पढ़ेंगे, 17 पढ़ेंगे, सेलरी खतम, 16 खतम हो चुका है, 16 में सिर्फ डिड़क्षन की बात कही गई थी, और उसके अंदर 3 डिड़क्षन थे, हमने 3 डिड़क्षन को पढ़ लिया है, पहला डिड़क्षन था standard डिड़क्षन, जो कि पुराने नहीं, अभी 2 साल में इंटर्ड्यूज हुआ है, अगला था entertainment allowances का, वो भी डिड़क्षन का पार्ट था, उससे अगला था, अगला कौन सा है हमारा professional text, तीनों डिड़क्षन कम्प्लीट हो गया, आप देखेंगे, फिर से notes के उपर आजाए हम, तो सर, यहाँ पे, तीन बाते थी, डिड़क्षन का, इसको हमने समझाए, अब एक एक करके, इन दोनों को समझेंगे हम बाद में, जैसे अभी देखते हैं कितना start हो पाता है, अब जिन बच्चों का doubt है, पहले उनका ले लेते हैं, पहले आप noting कर लिजिए, तर आज कहाँ से start किया है, यह सब तो मैंने समझाया है, तो note करनी की जौरत है नहीं, main तो, यहाँ से note करी है, पिछला जो था न, due basis, मैं PDF हर बच्चों को भेज़ दूँगा, due वाला तो बस है, remember रखना है कि, due basis में यह एक नास रखना होता, नोट बेज़ दूँगा, main यह note करना है आपको, अब जिस जिसके doubt है वो ले लेते हैं,